बॉलिवुड अभीनेत्री कंगना रनौत ने हाल ही में दिपिका पादुकोन और सैफ अली खान की आलोशना कर शोशल मीडिया पर हल्चिल पैदा कर दी हाला कि कंगना ने अब बताया है कि उन्होंने कुछ भी गलत नहीं कहा है फिल्म की निर्देशक अश्वनिया यर्तिवारी के अलावा अपनी सहेक अलाकार जसी गिल रिचाचड़ा और नीना गुपता संग अपनी आगा में फिल्म पंगा के एक प्रचार कारिक्रम में शामिल हूई कंगना ने कहा प्रचार कारते है the situation and there's nothing outrages about it so I think every time a girl expresses herself there is a lot of you know reactions from their surroundings I think we've just got to take that easy yeah हाली में अभीनेत्री देपिका पादुकोर ने तक पर अपनी फिल्म छपा के लुक को रेक्रेट करने का चैन्ज दिया था तेजाब हमले जैसे किसी गंभीर मुद्दे को असवेदल शिल अंदाज में लेने के चलते शोशेल मीडिया पर देपिका को लोगों ने खूप ट्रोल किया और कंगना ने भी इसके लिए उनकी अलोशना की कंगना ने कहा कि लोग छोटे आख्यानों का पालन कर रही थे जो उन्होंने खुट को सूट करने के लिए बनाए थे यहाँ पुछे जाने पर कि क्या उनके बायानों को गलत तरीके से दिखाया जाता है तो कंगना का कहना था हमेरे हेडलाइन पड़े लाइस्टाओट आउट अपता नहीं और क्या खरी खोटी सुना दी तो कि अगर उन्होंने पना पॉइव दिया तो मैंने भी अपना पॉइव रखा तो ऐसा कुछ खोटी सुनाया यह सब आइसा कुछ सेंसेशनल बहुत जादा हो जाते मीडिया पर कही नहीं हमारे देश के जो रीडर सेंका टेस्ट भी कुछ ऐसा ही है तो क्या करें तो यह सब आइसा नहीं किसीव मीडिया का ही उस पर क्लिक सी इतने आते हैं इतने पॉपिलर हो जाते हैं अगर कंग ना लैश्ट आउट तो वह पूरा जो साइकोटिक बिहेवियर है वह सब पूरा जस्टिफाय हो जाता है तो वह है बाकि आग आप मुझे कुछ सवाल बोलना कुछ करना कुछ I'm not that person you know आपने पूछा तो मैं बताउंगे INS report